इस एपिसोड में मैं एक नया एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ। मैं यहाँ लाइव वॉइस रिकॉर्डिंग करके देख रहा हूँ कि इसका रिजल्ट कैसे मिलते हैं। तो मैं आप सभी का ओपिनियन चाहता हूँ, आप ज़रूर हमें बताइए कि नया एक्सपेरिमेंट आपको कैसा लगा। अगर आप सभी को ये अच्छा लगा तो मैं लाइव रिकॉर्डिंग एपिसोड्स लाने की विषय में सोचूंगा।
बहुत दिन हो गया चाइनीज बनियन पर मैं हाथ तक नहीं लगाया, इसे नेचुरली ग्रो होने दिया। अभी इस पर फिर से काम करने की आवश्यकता आ गई है, तो हम इसे पहले डिफोलिएट करेंगे। एक भी पत्ता हम इस पर नहीं छोड़ेंगे। पूरे डिफोलिएट करने के बाद इसका जो स्ट्रक्चर है इसे हम ऑब्जर्व करेंगे और ऑब्जर्व करके फिर दूसरे स्टेप में जाएंगे। पहला स्टेप है इसे पूरा हंड्रेड परसेंट डिफोलिएट करना। डंठल से काटेंगे, डंठल के बीचों बीच काटेंगे ना पेड़ के साथ एकदम ब्रांच के साथ एकदम फ्लास काट करेंगे ना पत्तों को छोड़ के काटेंगे। देखिए ठीक ऐसे पेड़ को डिफोलिएट करके फिर से वीडियो में वापस आते हैं। अभी हम क्या करेंगे, जो देखिए कुछ ब्रांच ऐसे हैं जो नीचे की तरफ ग्रो किए हैं, झुक गए हैं, उन सबको ठीक करना होगा, क्योंकि इतने छोटे ट्रंक हाइट है, इतने छोटे ट्रंक हाइट है, यहाँ से अगर झुक के नीचे आ जाएंगे तो वो मतलब जमीन पे आ जाएंगे तो वो ठीक नहीं लगेगा। जैसे कि इस ब्रांच को आप देखिए, ये नीचे आके जमीन पे जमीन पे आ गए हैं, तो इसे हम ऐसे पीछे से कट करेंगे तो ये <clears throat> धीरे धीरे रेमिफिकेशन जो मिलेगा उससे हमको ऊपर जाने वाला थोड़ा ब्रांच मिल जाएगा। ये भी देखिए, ये अगर हम छोड़ दें तो ये नीचे तक आ जाएंगे, तो यहाँ हम इसे एकदम फ्लास कट कर देंगे। आपको डिसीजन लेना होगा कौन सा ब्रांच को आप कैसे उसको मैनेज करेंगे। यहाँ भी देखिए, इसको हम पीछे ले जाएंगे। ये जो दोनों ब्रांच है, ये ये एक्चुअली bonsai का ये फ्रंट माना मान के हम इसे बना रहे हैं। ये जो दो ब्रांच है इसे बिल्कुल पीछे ले जाना होगा। याद होगा पिछले बार यहाँ एक जो मैच्योर्ड ब्रांच था इनके जैसे, तो वो फ्रंट में आ गए थे, तो उसे काट करके हम बैक किया था। और देखिए ये दो जो मिला है, अभी यहाँ से हमको ऐसे रेमिफिकेशन यहाँ से तैयार करना होगा। डे रूट को अब समय समय पर जब पेड़ पर काम करते हैं, डे रूट को आप हटा दीजिए तो वो धीरे धीरे मेकअप हो जाएगा। देखिए ये जो ब्रांच है ये बहुत ही अच्छा यहाँ ग्रो हुए हैं, लेकिन इस ब्रांच को हम जो नीचे की तरफ गए हैं, इस ब्रांच को हम, इसको तो हम काटेंगे ही, इसे भी और इसे भी, इसे पीछे ले जाना होगा। इसे यहाँ तक हम इसे हम यहाँ तक पीछे ले जा सकते हैं। एक सूट हमको यहाँ मिल रहे हैं, अगर हम यहाँ तक पीछे ले जाएंगे तो ग्रोथ इस पे आ जाएगा, मेन जो ग्रोथ है। और इन ब्रांचेस को थोड़ा छोटा ही करना होगा क्योंकि पेड़ का कैनोपी ज़्यादा बड़ा हम तो नहीं कर सकते हैं। अभी देखना है और कोई ऐसे ब्रांच है जो अनवांटेड ग्रोथ जिसका हो रहा है उसे हमको निकालना होगा। यहाँ लेयर बन रहे हैं, एक एक लेयर यहाँ एक लेयर बनेगा, यहाँ एक लेयर बनेगा, ऐसे जाएगा। तो देखिए नीचे का जो लेयर है उस उससे ऊपर का लेयर छोटा होना चाहिए। अगर नीचे का जो लेयर है उस उसके सेम एरिया लेके ऊपर का लेयर बनेगा, फॉलिएज पैड जिसे कहते हैं, बनेगा, तो क्या है देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो हमें इसे काट कर पीछे ले जाना होगा।
इस थर्ड ब्रांच को हम कटिंग कर देंगे। यहाँ भी एक थर्ड ब्रांच है। इस ब्रांच को देखिए, ये ये जो नीचे का लेयर है उससे आगे आ गए हैं, तो इसे हम पीछे ले जाएंगे। इस ब्रांच को भी हम पीछे ले जा सकते हैं। रेमिफिकेशन यहाँ से अगर शुरू होगा तो मैं यहाँ तक एक फॉलिएज पैड बना सकता हूँ और थोड़ा पीछे मैं काटूंगा। यहाँ से ऐसे रेमिफिकेशन बनेगा तो यहाँ तक एक पैड बन जाएगा, इसे कवर नहीं करेगा। इन सबको थोड़ा थोड़ा करके पीछे ले जाना है। ये ये भी देखिए आगे आ, आ चुके हैं, इसे पीछे ले जाना होगा। ये नीचे का सूट है, ये भी थोड़ा हम निकाल सकते हैं। और यहाँ इसे हम इस जगह से प्रून कर सकते हैं। ये जो दो सूट है यहाँ भी हम ग्रोथ यहाँ से हम लाएंगे। देखिए फर्स्ट लेयर सेकेंड लेयर ऐसे जा रहे हैं। ये फर्स्ट लेयर है, ये सेकेंड लेयर है, और यहाँ देखिए एक एक बन रहा है जो हम थर्ड लेयर यहाँ एक छोटा सा बनाएंगे यहाँ और यहाँ। इसे इसे कुछ बंदोबस्त करना होगा। और ये जो है ये एपिक्स हम सोच के चल रहे हैं, इसे थोड़ा और डेवलप करना होगा। आ, यहाँ इसे हम थोड़ा पीछे ले जाएंगे क्योंकि यहाँ मुझे रेमिफिकेशन यहाँ से हमको चाहिए। और ये जो सीधा ऊपर की तरफ जा रहे हैं इसे इसे वायरिंग करके हम एक थर्ड लेयर का काम हम यहाँ से ले सकते हैं वायरिंग करके। अभी इसको छोड़ते हैं, ये बाद में इसके बारे में हम सोचेंगे। और यहाँ जो है कैनोपी जो जो एपिक्स ये बनेगा, मैं मैं चाहता था थोड़ा इसमें से एक और थोड़ा लंबा हो जाए तो वहाँ से मैं रेमिफिकेशन लूँगा। यहाँ कुछ नए नए एरियल रूट्स बन रहे हैं, इसे हम बनने देंगे। कुछ है जो जिसे हमको निकालना उचित होगा, जैसे कि ये जो है इसे हम निकाल देंगे, ये इसे हम निकाल देंगे। एरियल रूट्स को करेक्शन करना है, एरियल रूट्स आपको करेक्शन जरूर करना है बीच बीच में। देखिए यहाँ जितने एरियल रूट्स है ये ये देखिए भर गए हैं इस इस जगह पे। यहाँ थोड़ा ध्यान से हमको देखना है कि यहाँ बहुत सारे यहाँ एरियल रूट्स हैं। पेड़ को और एक चीज़ मैं चाहता हूँ, पेड़ को थोड़ा और लिफ्ट करना चाहता हूँ, इसलिए इसको हमें एक बार रिपोर्ट भी करना है और जो करना है वो अभी हम करेंगे। आज जो है इतना तक मैं इसे छोड़ रहा हूँ, आगे हमको दो तीन दिन के अंदर हमको इस पर अभी काम चलता रहेगा। इसे हमको थोड़ा लिफ्ट करने की कोशिश करना है, थोड़ा सा एक एक दो इंच अगर हम इसे लिफ्ट कर सकते हैं तो बहुत ही इसका लुक बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और सॉइल भी हमको थोड़ा देख लेना है, सॉइल बहुत दिनों से है ऐसे ही, और और मानसून का टाइम आ रहे हैं, उससे पहले अगर इसे हम लिफ्ट कर लेंगे तो इसके लिए बहुत अच्छा होगा पेड़ के लिए। अभी ऐसे हम इसे रखेंगे धूप में, डायरेक्ट सनलाइट के नीचे हम रखेंगे। ऊपर से कैनोपी का जो स्ट्रक्चर है इसका व्यू देख लेते हैं।